Hey everyone, welcome back to my cooking blog channel. तो कभी कभी बिल्कुल भी खाना बनाने का मन नहीं करता है, लेकिन क्या करें, खाना तो बनाना ही पड़ेगा और रोटी सब्ज़ी बनाने का तो बिल्कुल भी मन नहीं करता है। तो आज इसी तरीके से बिल्कुल रोटी बनाने का मन नहीं कर रहा था, तो सोचा कि क्या बनाया जाए ऐसा जो खाने में तो टेस्टी लगे ही और लेकिन खाने की पूर्ति भी कर दे, यानी कि लगे कि हाँ रोटी और सब्ज़ी दोनों खा ली है। तो चलिए आज बनाते हैं सुपर टेस्टी lauki ke paraathe बनाएँगे, साथ में रायता बनाएँगे। तो मैं आ गई किचन के अंदर और निकाल ली फटाफट से लौकी, क्योंकि मैं मार्केट से लौकी लेकर के आई थी तो मैं यही सोच करके लेकर के आई थी कि लौकी की इस बार सब्जी नहीं बनाएँगे, कुछ अलग बनाएँगे। तो अब चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक लौकी ली है, लेकिन मैं इसमें से आधी लौकी ही बनाऊँगी क्योंकि खाने वाले दो ही जने हैं, मैं और मेरा बेटा, और लोग तो खा करके ऑफिस चले गए हैं। तो मैंने कहा कि अब मैं उसके लिए पराठे बनाऊँगी और बच्चों को तो पराठे ऐसे भी बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। लौकी की वो सब्जी खाना कभी नहीं चाहते हैं, लेकिन पराठे खाने के लिए तैयार हैं। अब लौकी को छील लिया है तो मैं आधी लौकी का ही इस्तेमाल करूँगी और छील करके लौकी को मैंने धो लिया है। और उसके बाद अब हम क्या करेंगे कि इसे ग्रेट कर लेंगे। तो आप हाथों को बचाते हुए इसी तरीके से लौकी को ग्रेट कर लें। अब क्या करेंगे कि एक कपड़ा लिया है और उसके अंदर डाल देंगे जो लौकी हमने ग्रेट करी है, इसको डाल देंगे इस कपड़े के अंदर ताकि इसे अच्छी तरीके से निचोड़ सकें। आप हाथ से भी लौकी को निचोड़ सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि हाथ से जब हम निचोड़ते हैं तो इसमें से पूरा पानी नहीं निकलता है। और अगर आप कपड़े में डाल करके लौकी को निचोड़ेंगे तो देखिए इस तरीके से धीरे धीरे करके सारा पानी निकल जाएगा और पराठे बनाने में हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। अगर पानी रहेगा लौकी के अंदर तो फिर पराठे बनाने में थोड़ी समस्या आती है। तो देखिए अब मैंने सारी लौकी को निचोड़ लिया है और इसे कपड़े में से निकाल करके हम इसे बर्तन में निकाल लेंगे। अब क्या करेंगे कि इसे रखेंगे साइड में और इसे बनाने के लिए एक आटे का मिक्सचर तैयार करेंगे, यानी कि पराठे बनाने के लिए आटे का मिक्सचर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक कटोरी आटा लिया है, चार चम्मच मैंने बेसन लिया है और दो चम्मच मैंने इसमें सूजी ली है। सूजी डालने से क्या होता है कि पराठे एकदम करारे करारे बनते हैं। एक चम्मच नमक लिया है, आधा चम्मच अजवाइन ली है और दो चम्मच मैंने इसके अंदर घी का इस्तेमाल किया है। तो आप इसी तरीके से जब भी पराठे बनाएं तो इससे क्या होता है कि इस तरीके से पराठे बनाने से बहुत ही करारे पराठे बनकर के तैयार होते हैं। और जो लौकी का पानी था, इस पानी को मैंने डाल दिया है आटे के अंदर और पानी को डाल देने के बाद आप इसे अच्छी तरीके से लगा लें। और पानी अगर कम पड़े तो आप ऊपर से दूसरा पानी भी डाल सकते हैं, जिस पानी से हम आटा रोज़ लगाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपको ऐसा लगेगा कि लौकी का पानी तो कम पड़ गया, तो वो तो फेंकने के बजाय हमने इसको लौकी के अंदर डाला है ताकि ये अच्छी तरीके से पौष्टिक बन करके तैयार हो। और आटा लग करके रेडी हो गया, इसे रख दिया मैंने साइड में रेस्ट पर दस मिनट के लिए। तब तक हम एक रायता तैयार कर लेंगे जो पराठे के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब क्या करेंगे कि मैंने एक मीडियम साइज़ का खीरा लिया है और उसे छील लेने के बाद मैंने धो करके अब इसे ग्रेट किया है। आप चाहे तो इसे बारीक बारीक कट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं रायते में हमेशा खीरा ग्रेट करके ही इस्तेमाल करती हूँ। अब क्या करेंगे कि इसके अंदर मैंने फेंटा हुआ दही लिया है।
आपको ध्यान रखना है कि दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। ज़्यादा खट्टा दही होने से रायता बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता है। अब क्या करेंगे कि दही और खीरे को आपस में फेंट लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे, बिल्कुल थोड़े से मसाले डालेंगे, लेकिन वो मसाले डालेंगे जिससे खीरे का रायता सुपर टेस्टी बन करके तैयार होगा। तो आधी चम्मच मैंने इसमें भुना हुआ जीरा डाला है, आधी चम्मच मैंने इसमें सूखा हुआ पुदीना डाला है, आधा चम्मच मैंने इसमें हरी मिर्च डाली है और साथ ही में मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। और इसके बाद क्या करेंगे, इसमें फ्रेश पत्तीदार धनिया डाला है और इसे अब अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। आप चाहें तो इसमें तड़का भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं आज इस रायते को बिल्कुल सिंपल रखूँगी क्योंकि खीरे का रायता मुझे सिंपल ही अच्छा लगता है। अब हमारा रायता बन करके हो गया है रेडी और जो लौकी हमने ग्रेट करके रखी थी इसके अंदर मिलाएँगे कुछ मसाले। तो इसमें आधा चम्मच मैंने खड़ा जीरा मिलाया है और साथ ही में मैंने आधा चम्मच इसमें पिसी लाल मिर्च मिलाई है, आधा चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर मिलाया है। साथ में कटी हुई हरी मिर्च डाली है। हरी मिर्च डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और उसके बाद मैंने इसके ऊपर डाल दिया खूब सारा हरा पत्तीदार धनिया डाला है। आप पत्तीदार धनिया डालना बिल्कुल भी ना भूलें। और इसके बाद मैंने अब इसके ऊपर से डाल दिया है बीकाजी भुजिया डाल दी है। तो आप बीकाजी भुजिया किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। भुजिया डालने से क्या होता है कि एक तो ये पराठे बन करके बहुत टेस्टी तैयार होते हैं, दूसरा जो लौकी में थोड़ा मॉइस्चर बचता है तो ये बेसन के भुजिए के कारण वो मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है और पराठे बनाने में हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर नमक आपको बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, क्योंकि जो भुजिया के अंदर नमक है उसी से पराठों नमक का टेस्ट आएगा। अब क्या करेंगे कि मसाला बन करके रेडी हो गया है। अब एक मैंने डो लिया है, यानी कि जो आटा हमने लगाया था उसमें से मैंने एक लोई तोड़ ली है और इसको अब इस तरीके से गोल कर लेंगे। आप चाहे तो इसके तिकोने पराठे भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसके गोल पराठे बना करके आपको बताती हूँ। और देखिए इस तरीके से एक मीडियम साइज़ का आप डो ले लें और उसे गोल गोल घुमा करके इस तरीके से चपटा कर लें और उसके बाद इसके अंदर मसाले की स्टफिंग आप भर दें। आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि मसाला बिल्कुल कम भी नहीं होना चाहिए और ना ज़्यादा होना चाहिए। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो पराठे फटने लग जाएँगे और अगर कम रहेगा तो पता ही नहीं चलेगा कि आपने lauki ke paraathe बनाए हैं। अब देखिए आपको इसे क्या करना है कि आटे का पलोथन लगा करके और इसे हल्के हाथों से इस तरीके से बेलना है और एक बार आपको इसमें थोड़ा सा आटा और लगाना है। तो मैं तो हमेशा इसी तरीके से बनाती हूँ। आप एक बार अगर इस तरीके से बनाएँगे तो आपको बिल्कुल भी बनाने में समस्या नहीं आएगी, क्योंकि बहुत लोगों से lauki ke paraathe बिल्कुल नहीं बैठते हैं। तो अगर आप इसी तरीके से बनाएँगे तो आप कभी भी निराश नहीं होंगे। तो मैं तो हमेशा इसी तरीके से बनाती हूँ। और इधर हमारा तवा गर्म हो गया है तो इसके ऊपर डाल दिया है मैंने पराठा और इसके ऊपर अब मैं लगा दूँगी थोड़ा सा देसी घी। आप चाहें तो बटर लगा करके भी बना सकते हैं या रिफाइंड तेल लगा करके भी बना सकते हैं। आप जो भी खाते हो आप उस तरीके से इसे बना सकते हैं, लेकिन मैं तो पराठे हमेशा घी में बनाती हूँ क्योंकि मुझे घी के पराठे बहुत ज़्यादा पसंद है। अब क्या करेंगे कि इसे दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सेक लेंगे ताकि ये बिल्कुल करारा सा हो जाए। जितना करारा ये पराठा बनेगा उतना ही ज़्यादा सुपर टेस्टी लगेगा ये खाने में। तो मैं तो हमेशा इसी तरीके से बनाती हूँ। और देखिए ये पराठा मेरा बन करके हो गया है तैयार। और बेटा बार बार पूछा है कि मम्मी खाना बन करके रेडी हो गया है तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल खाना बन करके रेडी हो गया है। अब कर लेते हैं प्लेटिंग की तैयारी। तो सबसे पहले देखिए ले लिया है खीरे का रायता और मौसम है आम का तो बिना आम के तो बात बन ही नहीं सकती है। और उसके बाद ले लिए हैं ये पराठे। तो आप एक बार से ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Take care, bye bye.